गुड इवनिंग ऑल फ्रेंड्स तो अभी इवनिंग टाइम है, आज है वीरवार और तारीख है 29 अगस्त 2024 और मैं हूँ किचन में अपने मायके में और साथ में है मेरी मम्मी, मेरी माता। नमस्ते मम्मी।
नमस्ते।
<laughs> तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों को बताऊँगी अपने मायके में एक चीज़ जो सभी जानते हैं, लेकिन मैं फिर भी बताऊँगी आप लोगों को कि घी, मक्खन से घी कैसे बनाया जाता है। <laughs> आई ना मम्मी गाया था एक।
हाँ
ते सारी मलाई यार तो क्यों बनाओ है ना?
हाँ।
हाँ तो आज वही हम बनाने जा रहे हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। तो घी बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन चाहिए होता है हमें, जो यहाँ पे है। और इस बर्तन में क्या डालना है सबसे पहले वो भी आप लोगों को बताती हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों के घरों में घी बनता है जो कड़वा बन जाता है और कभी किसमें स्मेल आ जाती है और जो लॉन्ग टाइम तक स्टोर भी नहीं होता है। अगर आप लोग घी को लॉन्ग टाइम तक स्टोर करना चाहते हैं तो जो आज मैं करने जा रही हूँ वो आप लोग भी कीजिए, वो तरीका अपनाइए और अपने घी को लाइफ टाइम तक स्टोर कीजिए। तो ये देखिए जी, ये है घी बनाने के लिए स्पेशल मैंने बर्तन लिया हुआ, कढ़ाई जिसको बोलते हैं, जिसके अंदर डाला है मेथी दाना। तो मेथी दाना आप लोगों को पता है कितना फ़ायदेमंद है, हज़ारों गुण, एक दाना और हज़ारों गुण इसमें मौजूद है। तो शुगर के लिए भी खाते हैं और पेट दर्द के लिए भी, वायु के लिए भी, और किचन में मसालों में तो ये हमेशा रहती ही है, सब्जी दाल में पड़ती है। और चावल के अंदर जब आप लोग चावल बनाते हैं तो चावल के अंदर भी अगर मेथी दाना डालेंगे तो बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है, उससे वायु वायु नहीं रहती है। तो मैं गैस जला रही हूँ अभी, यहाँ देखिए, तो गैस मैंने ऑन कर दी है और इस मेथी दाने को मैं थोड़ा सा भून लूँगी, थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन कर लूँगी। जब इसमें थोड़ी सी खुशबू आने लगेगी तब समझ लेना कि ये पक चुकी है। और उसके बाद फिर हम इसमें घी डालेंगे, यानी मक्खन डालेंगे। अभी तो मक्खन डालेंगे, घी तो बाद में तैयार हो जाएगा जब ये कड़ेगा। और ये भूनना शुरू हो गया है, ये देखिए चटक चटक लग गई है इसमें, ये देखिए। और कितना डालना है वो आप लोग अपने घी के अकॉर्डिंग डालेंगे। तो मैंने, मेरे पास जितना घी है, मक्खन है, उतना ही मैंने इसमें डाला है, जिससे इसकी खुशबू उसमें समा जाए। तो ये हो ही चुका है। अब मैं घी मक्खन निकाल देती हूँ। बार बार मैं घी ही बोल रही हूँ, घी तो तब बनेगा जब ये इसमें कड़ जाएगा। और जो मक्खन होता है उसको हम लोग फ्रिज में स्टोर करते हैं ताकि ये ख़राब ना हो, क्योंकि गर्मियाँ हैं। और ये है जी मक्खन, ये देखिए, तो मक्खन इतना हमने जमा कर लिया था। ये देखिए मलाई मलाई जो होती है दूध की, दूध काटने के बाद मलाई को हम लोग इस तरह से दही जमा के फिर इसको लस्सी बना के तैयार कर देते हैं। और फिर जब ये इस तरह भर जाए ना बर्तन, तो फिर इस तरह से घी तैयार कर देते हैं। तो अब मैं इसको इसमें डाल दूँगी, ये देखिए।
और मेथी से ना खुशबू आनी शुरू हो गई थी तो थोड़ी देर में ये पिघलेगा, थोड़ा टाइम लगेगा, ज़्यादा नहीं, बस पाँच मिनट से भी कम टाइम इसको पिघलने में लगेगा। ये देखिए, ये है ताज़ा ताज़ा मक्खन, पीला पीला मक्खन कामधेनु गाय का। वाओ। और हिलाते हिलाते बच गया है जी थोड़ा सा मक्खन का ढेल तो ये भी पिघल ही जाएगा। और इसमें जो झाग आप लोग देख रहे हैं, ये पूरी लस्सी होती है जो मक्खन से नहीं निकली होती है तो ये भी कड़ कड़ के ख़त्म ही हो जाएगी थोड़ी देर में। तो ये देखिए जी, बनाते बनाते लस्सी अलग हो गई है और घी अलग। जो मक्खन के अंदर लस्सी होती है वाइट वाइट, वो देखिए अलग से जलनी शुरू हो गई है और घी की छंटाई हो गई और एकदम पीला एकदम पीला का पीला घी, ये देखिए येलो, काफ़ी येलो रंग इसमें आया है। सच में ऐसा लग रहा है मानो येलो हल्दी डाली हुई है इसमें। सच में पता नहीं कैसा लग रहा है, एकदम नेचुरल येलो कलर इसमें आ चुका है। तो वही ऐसा घी भी ना कभी कभी बनता है, कहीं कहीं बनता है, जो आज यहाँ पे बन गया है मम्मी के किचन में। तो है ना खूबसूरत बात, वाओ। फाइनली ये तैयार हो चुका है अब और इसमें इतनी खुशबू आ गई है कि पूरे इलाके को इसने अपनी खुशबू से घेर लिया है। तो ये है सही मायने में असली घी। वाओ।
तो फाइनली सही मायने में सही घी बन चुका है और यही इसको बनाने का सही तरीका है। तो आप लोग ज़रूर अपनाइए, आपके घी में कोई बास नहीं आएगी। लॉन्ग टाइम तक आप लोग इसको स्टोर कर सकते हैं। जो नहीं इस तरह से काटते हैं वो इसके बाद ज़रूर इस तरह से अपने घी को अपने घरों में काढ़िए और बहुत देर तक इसको स्टोर कीजिए। कभी भी इसमें स्मेल नहीं आएगी और ए वन इतनी अच्छी खुशबू चलेगी। जब भी आप कभी सब्जी दाल में घी का तड़का भी लगाते हो ना तो पूरा घर खुशबू से महक उठता है। तो है ना खूबसूरत बात, वाओ।